नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूं विवेक मिश्र। खबरों में आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस पर डालते हैं एक नज़र। सऊदी अरब ने पाकिस्तान को बड़ा झटका देते हुए सभी तरह के कर्ज और तेल आपूर्ति पर लगाई रोक, कहा एक बिलियन डॉलर को भी वापस करे पाकिस्तान। इजराइल और यूएई के बीच अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप की मध्यस्थता से ऐतिहासिक शांति समझौता, मिस्र और जॉर्डन के बाद इजराइल के साथ राजनयिक संबंध शुरू करने वाला तीसरा देश बना यूएई। और अब चलिए खबरों को विस्तार से देखते हैं। सऊदी अरब ने हाल ही में पाकिस्तान के लिए तेल आपूर्ति और कर्ज बंद करके बहुत बड़ा झटका दिया। कहा जा रहा है कि दोनों देशों के बीच दशकों पुरानी दोस्ती खत्म हो गई। सऊदी अरब ने यह कदम पाकिस्तान के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी के द्वारा कश्मीर मुद्दे पर भारत विरोधी रवैया न अपनाने के लिए सऊदी अरब के नेतृत्व वाले इस्लामिक सहयोग संगठन को जारी की गई चेतावनी के जवाब में उठाया है। दरअसल कथित तौर पर इस्लामिक सहयोग संगठन को विदेश मंत्रियों की परिषद की बैठक बुलाने को कहा था। बाद में कुरैशी ने चेतावनी भरे लहजे में कहा कि अगर यह बैठक नहीं बुलाई गई तो वह पाकिस्तानी प्रधानमंत्री से उन इस्लामिक देशों की बैठक बुलाने के लिए कहने को मजबूर हो जाएंगे जो कश्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान का समर्थन करने के लिए तैयार हैं। कुरैशी ने यह भी कहा कि पाकिस्तान सऊदी अरब के अनुरोध पर कुआलालंपुर शिखर सम्मेलन में शामिल नहीं हुआ था और अब पाकिस्तान को उम्मीद है कि राष्ट्र इस मुद्दे पर नेतृत्व करेगी। गौरतलब है कि फरवरी 2019 में सऊदी अरब के crown prince Mohammed bin Salman की पाकिस्तान यात्रा के दौरान दोनों देशों के बीच तीन बिलियन डॉलर का कर्ज और 3.2 बिलियन डॉलर के तेल ऋण पर हस्ताक्षर हुआ था। इसके तहत जारी किए गए एक बिलियन डॉलर को भी वापस करने के लिए कहा गया है। पाकिस्तान अपनी इस्लामोफोबिया की कहानी को आगे बढ़ाने का लगातार प्रयास कर रहा है। हालांकि इस पूरे मामले पर भारत का सहयोगी देश मालदीव ने इस कदम का विरोध किया है। संयुक्त राष्ट्र में मालदीव के अस्थायी प्रतिनिधि थिलमिजा हुसैन ने कहा कि भारत के संदर्भ में इस्लामोफोबिया में वृद्धि का आरोप लगाना गलत होगा। उन्होंने कहा कि भारत में इस्लाम सदियों से मौजूद हैं और देश की चौदह दशमलव दो फीसदी आबादी मुस्लिम होने के साथ भारत में इस्लाम दूसरा सबसे बड़ा धर्म है। दरअसल देखा जाए तो सभी बातों का कनेक्शन भारत के जम्मू कश्मीर का विशिष्ट राज्य के दर्जे को समाप्त करने से है। पाकिस्तान कश्मीर मुद्दे पर इस्लामिक सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों की बैठक बुलाना चाहता था। हालांकि इस मुद्दे पर यह पाकिस्तान की नाकाम कोशिश थी।
इजराइल और यूएई के बीच वर्षों से चली आ रही दुश्मनी के बीच 13 अगस्त 2020 को ऐतिहासिक शांति समझौता हुआ। इस ऐतिहासिक शांति समझौते में मध्यस्थता की भूमिका अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने निभाया है। कहा जा रहा है कि नए शांति समझौते के तहत अब दोनों देश एक दूसरे के साथ राजनयिक संबंधों की नई बुनियाद रखेंगे। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट कर इस ऐतिहासिक शांति समझौते की घोषणा की। आपको बता दें कि इस शांति समझौते के तहत इजराइल ने फिलिस्तीन के वेस्ट बैंक इलाके में अपनी दावेदारी छोड़कर यूएई इजराइल से पूर्ण राजनयिक संबंध बहाल करने को राजी हो गया और ऐसा करने वाला वह पहला खाड़ी देश बन गया। इस पूरे घटनाक्रम में डोनाल्ड ट्रंप काफी अहम किरदार में नजर आए। ट्रंप ने कहा कि इजराइल और यूएई अपने राजनयिक संबंधों को पूरी तरह से सामान्य करेंगे। इस समझौते के तहत अब इजराइल और यूएई के प्रतिनिधिमंडल आने वाले हफ्तों में निवेश, पर्यटन, सीधी उड़ान, सुरक्षा, दूरसंचार जैसे अन्य मुद्दों पर द्विपक्षीय समझौतों पर हस्ताक्षर करेंगे। आपको बता दें कि यूएई इजराइल के साथ राजनयिक संबंधों को शुरू करने वाला तीसरा देश है। गौरतलब है कि अब तक केवल मिस्र और जॉर्डन ही इजराइल के साथ राजनयिक संबंधों को जारी रखे हुए हैं। साल उन्नीस में मिस्र ने इजराइल के साथ एक शांति समझौता किया था। उसके बाद साल उन्नीस सौ चौरानवे में जॉर्डन के साथ भी एक शांति समझौता हुआ था। इस शांति समझौते के मद्देनजर अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू और अबू धाबी क्राउन प्रिंस ने जारी एक संयुक्त बयान में कहा कि मध्य पूर्व के दो सबसे गतिशील समाजों में उन्नत अर्थव्यवस्थाओं के बीच सीधे संबंध खुलने से न सिर्फ आर्थिक विकास में तेजी आएगी, बल्कि नवाचार भी बढ़ेगा। और अब अंत में कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर डालते हैं एक नज़र। फोर्ब्स पत्रिका ने सबसे अधिक कमाई करने वाले दुनिया के फिल्म अभिनेताओं की सूची हाईएस्ट पेड एक्टर्स ऑफ 2020 जारी किया है। इस सूची में भारतीय फिल्म अभिनेता अक्षय कुमार को भी स्थान मिला है। टॉप टेन स्टार्स की सूची में शामिल होने वाले अक्षय कुमार एकमात्र भारतीय अभिनेता हैं। अक्षय कुमार 48 मिलियन डॉलर यानी तकरीबन तीन सौ बासठ करोड़ रुपए की कमाई के साथ इस सूची में छवें स्थान पर हैं। पहले स्थान पर इवेन जॉनसन यानी रॉक हैं, जिनकी कमाई 1402 करोड़ रुपए है। वहीं इस सूची में दूसरे स्थान पर रयान रेनॉल्ड्स हैं, जिनकी सालाना कमाई 534 करोड़ रुपए है। भारत ने कोरोना महामारी से जूझ रहे एंटीगुआ और बरमुडा को एक मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता राशि प्रदान किया है, जिसका उद्देश्य इन देशों में स्वास्थ्य संबंधी बुनियादी ढांचे में सुधार करना है। आपको बताते चलें कि भारत ने कैरिकॉम के तहत कैरेबियाई समुदाय को एक मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता राशि प्रदान किया है। कैरेबियाई क्षेत्र 20 विकासशील देशों का एक समूह है।
कैरिकॉम का गठन साल 1973 में किया गया था। 2019 में न्यूयॉर्क में पहला भारत कैरिकॉम शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया। इस बैठक में जलवायु परिवर्तन और कैरिकॉम ग्रुपिंग में भारत की भागीदारी पर ध्यान केंद्रित किया गया था। भारत सरकार के आत्मनिर्भर भारत अभियान सहित कई पहलुओं में सौर ऊर्जा को आगे बढ़ाने के लिए नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय को 10 गीगावाट से अधिक के सोलर उपकरण बनाने के लिए कई प्रस्ताव मिले हैं। भारत 2022 तक 100 गीगावाट सौर ऊर्जा स्थापित करने का लक्ष्य निर्धारित किया है, जिसमें भारत ने 31 गीगावाट का लक्ष्य अक्टूबर 2019 में ही हासिल कर लिया था। वर्तमान में भारत आयात पर निर्भरता कम करने के लिए घरेलू विनिर्माण पर ध्यान केंद्रित कर रहा है। इसमें भारत को कई तरह की कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ रहा है, जैसे सोलर सेल टेक्नोलॉजी को हर आठ से दस महीने बाद अपग्रेड करना होता है। साथ ही सौर सेल निर्माण एक जटिल प्रक्रिया है। भारत में रूफ टॉप सौर ऊर्जा 2.1 गीगावाट है, इसमें 70 फीसदी वाणिज्यिक है। इससे निपटने के लिए भारत ने इंटरनेशनल सोलर अलायंस के साथ मिलकर काम कर रहा है। ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार भारतीय उद्योगपति मुकेश अंबानी दुनिया के चौथे सबसे अमीर व्यक्ति हैं। इस सूचकांक के अनुसार उनकी व्यक्तिगत संपत्ति वर्ष 2020 में 80.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर आंकी गई है। मुकेश अंबानी ने एलवीएमएच के अध्यक्ष और सीईओ बर्नार्ड अर्नेल को पीछे छोड़ दिया। इस सूची में शीर्ष सबसे अमीर व्यक्तियों में जेफ बेजोस, बिल गेट्स और मार्क जुकरबर्ग का नाम शामिल है। हाल ही में रिलायंस की सब्सिडियरी वॉकी जियो में भारी मात्रा में विदेशी निवेश मिला है, जिसके कारण रिलायंस ग्रुप के मूल्यांकन तथा शेयर की कीमतों में काफी वृद्धि दर्ज की गई। 13 अगस्त को इजराइल ने अपने उन्नत मिसाइल रक्षा प्रणाली एरो टू का सफल परीक्षण किया है। इस मिसाइल का विकास लेबनान और गाजा से दागे जाने वाले मध्यम दूरी के रॉकेटों के खिलाफ किया गया है। आपको बताते चलें कि वर्ष 2019 में अमेरिका और इजराइल ने संयुक्त रूप से अलास्का में एरो थ्री का सफलतापूर्वक परीक्षण किया था। इसको इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज और अमेरिकी कंपनी बोइंग द्वारा विकसित किया गया था। एरो मिसाइल को अमेरिका के पूर्ण समर्थन के तहत विकसित किया गया था, जिसको इजराइल के अलावा कोई भी देश इस पूरे सिस्टम को नहीं खरीद सकता है। भारत ने इस सिस्टम को इजराइल से खरीदने पर चर्चा की थी, लेकिन अमेरिका ने एमटीसीके का हवाला देकर इस पर वीटो कर दिया था। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए TARGET with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।